टीम वंडे के स्टार खिलाडी स्रियस अयर को लिएक वीडियो सामने आया है अयर ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो डाला है जिसमें उन्होंने बी सी सी आई के साथ जो विवाद हुआ था उस पर बात की अयर ने बताया कि उन्हें वंडे वर्ल्ड कप के बाद रेस्ट चाहिए था उन्हें अपने सरीर पर काम करना था लेकिन अयर ने बोला कि उस समय उनकी बात नहीं सुनी गई और बी सी सी आई के साथ कम्यूनिकेशन को लेकर समस्या हुई और चीजें गलत हो गई थी बी सी सी आई ने इंग्लेंड सीरीज के बाद अयर पर एक्षन भी ले लिया बी सी सी आई ने अयर को सालाना कॉंट्रेक्ट से भी बाहर कर दिया था और वज़े ये बताई थी कि स्रिय शायर ने घरेलू क्रिकेट नहीं खेला इस वज़े से उनको सालाना कॉंट्रेक्ट से भाहर किया गया लेकिन अब अयर ने इस बात पर तंज कस्ती हुए कहा कि मुझे पता था अगर मैं टीम को रंजी ट्रॉफी और आई पिल जिता दूँगा तो सब चीजे सही हो जाएंगी क्योंकि बैट बोलता है श्रेस एयर की इस वीडियो के बाद श्रेस एयर की इस बयान के बाद ये साफ हो गया है कि वो खुद के उपर लिये गए फैसले से काफी नाराज है क्योंकि जिस तरह से एयर ने वंडे वर्ल्लकप में शांदार प्रदर्शन किया था उसके बाद इस तरह से उनको सालाना कॉंट्रेक्ट से बाहर करना बिल्कुल गलत है और BCCI का ये बढ़ताओ हैरान करने वाला था अभी जिस तरह से एयर ने IPL में केक्यार की शांदार कप्तानी की और जीत दिलाई ऐसे मेयर की वापसी टीम इंडिया में तो तय है और उन्होंने अपने प्रदर्शन से करारा जवाब भी दे दिया है कि BCCI ने जो उनके साथ किया वो बिल्कुल ही गलत था